कहते हैं अक्सर ननद अपनी भाभियों का जीना हराम करके रखती है, पर सलोनी के साथ तो कुछ अलग ही चल रहा था, क्योंकि यहाँ सलोनी अपनी भाभियों से परेशान थी। और ऐसा क्यों था, चलिए अब खुद ही देख लीजिए। ऐसे ही एक दिन सलोनी की भाभी मंजू रसोई में खाना बना रही होती है और खाना बनाते हुए सलोनी को आवाज लगाती है, सलोनी जरा इधर तो आना। हाँ भाभी, बस अभी आई। सलोनी जो कि खाना खा रही थी वो अपनी भाभी की आवाज़ सुनकर तुरंत रसोई में जाती है। क्या हुआ भाभी, आपने मुझे आवाज़ दिया? सलोनी तुम खाली बैठी हो ना, तुम्हारे भैया आ गए, हाथ मुंह धोकर बस आते ही होंगे, उनके लिए खाना लगा दो। पर भाभी भैया को तो आने में समय लगेगा और मैं खाना खा रही थी, भैया को आ जाने दो ना, उसके बाद लगा देती हूँ। क्या सलोनी, हर समय तो तुम खाती ही रहती हो और तुम जानती हो ना तुम्हारे भैया कितना गुस्सा करते हैं। मैं यहाँ खाना बना रही हूँ, अगर मुझे रोटियाँ ना बनानी होती तो मैं खुद ही लगा देती, थोड़ा बहुत तो काम करवा दिया करो। अब बेचारी सलोनी खुद खाना ना खाकर पहले अपने भैया को खाना देती है और अनुराग के खाना खाने के बाद खुद खाने के लिए बैठती है कि फिर से मंजू उसे आवाज़ देती है और रसोई में बुलाती है। सलोनी देखो ना मुन्ना कितना रो रहा है, मैंने खाना बना लिया है, तुम जरा किचन की सफाई कर दो और हाँ जल्दी से मुन्ने के लिए दूध भी बना देना, शायद उसे भूख लगी है। पर भाभी मुन्ने को तो आप। क्या सलोनी तुम खाली ही तो रहती हो, फिर भी एक काम करना नहीं चाहती। मैं पूरा दिन नौकरों की तरह इस घर के कामों में लगी रहती हूँ, पर तुम्हें जरा सा काम कह दो तो तुम बहाने मारने लगती हो। अगर मुन्ना रो नहीं रहा होता ना तो मैं ये काम खुद ही कर लेती, तुम इतना भी नहीं कर सकती क्या? नहीं भाभी ऐसी बात नहीं है, मैं कर लूंगी, आप मुन्ना के पास जाओ, वो रो रहा है। अब सलोनी खाना न खाकर पहले अपने भतीजे के लिए दूध बनाती है और फिर किचन की सफाई करती है। सारा काम होने के बाद सलोनी खाना खाकर सोने जाती है कि तभी एक बार फिर से मंजू सलोनी को काम दे देती है। सलोनी मुन्ना मेरी गोद में सोया हुआ है, अगर मैंने इसे नीचे रख दिया तो उठ जाएगा, तुम जल्दी से मेरा बिस्तर ठीक कर दो और मुन्ने का भी बिस्तर लगा दो। पर भाभी मुन्ना तो झूले में सोता है ना। नहीं, अब मैं मुन्ना को अकेले झूले में नहीं सुलाऊंगी, क्योंकि रात को मुन्ना उठता है और मुझे पता भी नहीं चलता। अब तुम बातें मत करो ना, ये छोटा सा काम दिया है मेरा, कर दो ना, कितनी थक गई हूँ मैं। क्योंकि सलोनी घर में ही रहती थी इसलिए उसकी कोई इज्जत नहीं थी, हर कोई उससे अपना काम करवाता और उसे ताने भी देता। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं। एक दिन सलोनी तैयार होकर बाहर जा रही थी, पर उससे पहले मंजू अपनी सास विमला के साथ मार्केट जाने के लिए तैयार हो जाती है। अरे सलोनी आज तो बड़ी बन ठन कर बैठी है, कहीं जाना है क्या तुझे? माँ जी सलोनी जाएगी कहाँ, पूरा दिन खाली तो बैठी रहती है वो। अच्छा सलोनी मैं और माँ जी मार्केट जा रहे हैं, तुम घर का और मुन्ने का ख्याल रखना, अगर हम लेट हो जाए तो सब्जियां काट लेना, इतना तो कर ही लोगी ना।
देख रही है ना माँ जी, ननद जी पूरा दिन खाली बैठी रहती है, पर एक काम कह दो तो बहाने ढूँढने लगती है। सलोनी बेटा, भाभी की मदद करवा दिया कर, पूरा दिन खाली बैठकर क्या करेगी भला। अच्छा अब हम जा रहे हैं, हमारे जाने के बाद घर का और मुन्ने का ख्याल रखना, हम जल्दी आ जाएँगे। सलोनी के घर में ऐसा कोई नहीं था जो उसकी बात सुने या उसको समझने की कोशिश करे। हर कोई उसे बस यही कहता, सलोनी खाली बैठी है, उससे काम करवा लिया जाए। सलोनी घर के सारे काम करती है, किसी की कोई बात नहीं टालती, पर फिर भी उसे एक ही ताना सुनने को मिलता है। अब ऐसे ही एक दिन अनुराग और मंजू एक पार्टी में जाने के लिए तैयार होते हैं, तभी अनुराग मंजू से कहता है, अरे मंजू, और कितना समय लगेगा तुम्हें तैयार होने में? जब पार्टी खत्म हो जाएगी तब पार्टी में जाओगी क्या? हाँ हाँ, आप तो बोलोगे ही ना, आपको तैयार होने में समय ही कितना लगता है, पर मुझे तो घर बच्चा सब देखना होता है। पहले घर का काम किया, फिर खुद तैयार हुई और अब मुन्ना को तैयार कर रही हूँ। मुन्ना को बाहर ले जाने की क्या जरूरत है? मुन्ना अभी बहुत छोटा है, उसे बाहर कौन संभालेगा? हम दोनों अकेले पार्टी में जा रहे हैं। मुन्ने को तुम सलोनी को दे दो, वो संभाल लेगी। <laughs> दोनों बुआ भतीजा खेलते रहेंगे आपस में। वैसे भी सलोनी खाली ही तो रहती है। हम्म, सही कह रहे हैं आप। पार्टी में मुन्ना को लेकर मैं भी परेशान हो जाऊंगी। घर में सलोनी खाली ही तो बैठी रहती है, मुन्ना उसी को दे देती हूँ। अब मंजू अनुराग के साथ बाहर पार्टी में तो चली जाती है, पर अपने मुन्ने को अपनी ननद के हवाले कर जाती है। इसी तरह से कुछ दिन बीत जाते हैं और एक दिन घर में कुछ मेहमान आते हैं। मेहमानों के आने के बाद मंजू सारे काम सलोनी से करवाती है, पर फिर भी मेहमानों के सामने अपनी ही तारीफ करती रहती है। अब क्या बताओ शीला भाभी आपको, मेरी भाभी तो मुझसे इतना काम करवाती थी कि कुछ पूछो ही मत, पर मैं अपनी ननद से कुछ नहीं करवाती। और करवाऊं भी क्यों, कुछ ही दिन का तो आराम है बेचारी के पास। कल को शादी हो जाएगी तो ससुराल ही तो संभालेगी ना, इसलिए घर में ना खाली बैठी रहती है, पर उसे कोई कुछ नहीं कहता।
ये तो बहुत अच्छी बात है दीदी, पर मेरी तो कोई ननद ही नहीं है और मैं यहाँ से गुजर रही थी तो सोचा कि आपसे भी मिलती जाऊँ।
अरे ऐसे कैसे चलती हूँ? चाची जी वैसे भी तुम्हें हमारे घर आने नहीं देती, कभी कभी तो आती हो। यहीं बैठो, मैं अभी सलोनी से कहती हूँ कि वो तुम्हारे लिए अदरक वाली चाय बनाकर ले आए। सलोनी ना चाय बहुत अच्छी बनाती है। वैसे वो पूरा दिन खाली रहती है, एक कप चाय बनाना कौन सी बड़ी बात है उसके लिए।
अगर सलोनी मेरे लिए चाय बना रही है तो फिर तो मेरा यहाँ बैठना बनता है दीदी।
और नहीं तो क्या, कल को ननद की शादी हो जाएगी तो उसके हाथ की चाय पीनी भी नसीब नहीं होगी। <laughs> अच्छा मैं अभी सलोनी को बोलती हूँ। सलोनी, ए सलोनी, जरा दो कप चाय बनाना, तुम्हारी शीला भाभी आई है। मंजू बिना कुछ सोचे समझे सलोनी को काम पर लगा देती है, जबकि उस समय सलोनी अपने कॉलेज के किसी एग्जाम की तैयारी कर रही होती है। पर सलोनी की कोई सुनता ही नहीं, इसलिए बिना कुछ कहे चुपचाप सलोनी चाय बनाने के लिए चली जाती है। ऐसे ही एक दिन सलोनी आराम से टीवी देख रही थी और मंजू बार बार सलोनी को आवाज़ दे रही थी, पर सलोनी टीवी देखने में इतनी बिजी थी कि वो अपनी भाभी की बातों पर ध्यान ही नहीं देती और मंजू सारे गंदे कपड़े लाकर सलोनी के ऊपर फेंक देती है।
भाभी ये कैसी हरकत है? आप देख रही है ना मैं टीवी देख रही हूँ।
हाँ देख रही हूँ, तुम टीवी देख रही हो, इसीलिए तो सारे गंदे कपड़े तुम्हारे ऊपर फेंक दिए। अरे मैंने मशीन लगाई है, कब से तुम्हें आवाज़ दे रही हूँ कि गंदे कपड़े लेकर आ जाओ, पर तुम्हें तो टीवी देखने से फुर्सत ही नहीं है। खुद तो पूरा दिन खाली बैठी रहती हो और दूसरों के काम में भी अड़चन पैदा कर देती हो। तुम अगर मेरे घर के काम में थोड़ी सी मदद कर दोगी तो तुम्हारा कुछ बिगड़ जाएगा क्या?
बस करो भाभी, हर समय आप और पूरा परिवार मुझे यही कहता है मैं खाली बैठी रहती हूँ, खाली बैठी रहती हूँ। माना कि मैं घर में रहती हूँ पर खाली नहीं रहती। आप मुझे जो काम देती हो मैं सारे काम करती हूँ। टीवी भी मैं आपका काम करने के बाद ही देखने के लिए आई हूँ।
माँ जी, अनुराग जी, इधर आइए। देखिए तो सलोनी की कितनी जुबान खुलने लगी है। पूरा दिन घर पर खाली बैठी रहती है, इसलिए इसकी जुबान इतनी खुलने लगी है। मंजू छोटी सी बात को बड़ा बना देती है और पूरे परिवार को इकट्ठा कर लेती है। पूरा परिवार मिलकर अब सलोनी को ही खरी खोटी सुनाने लगता है। सलोनी अपने घर वालों की इन हरकतों से परेशान हो चुकी थी, इसलिए अब वो फैसला करती है कि वो शादी करके यहाँ से चली जाएगी और बिना डर और शर्माए आज सलोनी अपने मन की बात अपने घर वालों से कह देती है।
मैं थक चुकी हूँ आप लोगों की बातें सुन सुन के। मुझसे ही सारा काम करवाते हो और मुझे ही कहते हो कि मैं खाली बैठी रहती हूँ। भाभी रोटी बनाती है तो मुझसे सब्जियां बनवाती है, अगर भाभी सब्जी बनाती है तो सब्जियां मुझसे कटवाती है, अगर भाभी कुछ काम कर रही होती है तो मुन्ने को मैं संभालती हूँ, अगर भाभी मुन्ने को गोद में रखती है तो झाड़ू पोछा मुझसे करवाती है। बस बहुत हो गया, यहाँ भी काम करना है और ससुराल में भी काम करना है, तो इससे अच्छा है कि मैं ससुराल जाकर काम क्यों ना करूँ। आप लोग मेरी शादी करवा दो, वैसे भी मेरी उम्र हो गई है।
सलोनी, कितनी बेशर्म हो गई हो तुम। देख रही हो माँ जी, भला कोई लड़की खुद अपनी शादी की बात करती है क्या, वो भी इस तरह से?
भाभी मैं तो वैसे भी खाली बैठी रहती हूँ ना, अच्छा ही है ना, शादी करके यहाँ से चली जाऊंगी। अरे नहीं आ रही है मुझे कोई शर्म।
बस सलोनी सही तो कह रही है, वैसे भी वो यहाँ कुछ करती है नहीं, ससुराल जाएगी तो घर संभालेगी। अगर ये चाहती कि उसकी शादी हो जाए तो करवाई दो इसकी शादी। अपने घर वालों की बातों से सलोनी इतनी परेशान हो जाती है कि वो खुद ही अपने घर वालों से अपनी शादी की बात कर लेती है और बहुत जल्द शादी करके अपने ससुराल चली जाती है और इन तानों से छुटकारा भी पा लेती है।
ये कटोरी तो तुमने ठीक से धोई भी नहीं है रेणु, देखो साबुन लगा है पूरा। ऐसे काम करोगी तो सासू माँ से शिकायत कर दूंगी। नहीं नहीं भाभी, मम्मी मेरी खटिया खड़ी कर देंगी, उनको मत बताना, मैं वापस धो देती हूँ ना। बस अभी ऑनलाइन इंग्लिश क्लास करके आती हूँ। इंग्लिश सीख के क्या रानी विक्टोरिया बन जाओगी? अरे बर्तन धो लो और इतने अच्छे से धोकर लाओ कि चेहरा दिखने लगे कटोरी में।
गुप्ता फैमिली में सास ने बहू को कहा है कि ननद रेणु को घर के सारे काम की ट्रेनिंग दे दे, ताकि ससुराल में जाकर रेणु घर की नाक ना कटवाए।
क्यों बहू, रेणु की ट्रेनिंग कैसी चल रही है?
एक काम भी ठीक से नहीं करती है, हर काम दोबारा करवाना पड़ता है।
ठीक है ठीक है, सीख जाएगी। अभी तो एक साल है उसकी शादी होने में।
माँ जी, मैं तो कहती हूँ उससे थोड़े और काम करवाने चाहिए, ज्यादा प्रैक्टिस होगी तो ज्यादा सीखेगी।
और भी तो काम होते हैं उसके, सिर्फ घर का काम थोड़ी ना करवाना सीखना है। <laughs>
ठीक है माँ जी, मान लेती हूँ आपकी बात, लेकिन जब ससुराल में रेणु काम बिगाड़ेगी तो मुझे कोई नहीं बोलेगा। बेटी तो आपकी है, सब यही कहेंगे कि माँ ने कुछ नहीं सिखाया।
हम्म, बात तो तू ठीक कह रही है। ठीक है, करवा ले ज्यादा काम।
बहू की चाल थी कि ट्रेनिंग के नाम पर रेणु सारा काम करने लगे और बहू मौज उड़ाए, टीवी देखे और आराम करे। माँ, मैं ना घूमने जा रही हूँ, मेरे दोस्त का बर्थडे है, शाम तक आऊंगी, लेट हो गई तो फोन कर दूंगी, बाय। अरे अरे, कहाँ जा रही हो? घर का काम पड़ा है, बर्तन सफाई। मैं तो सब कर चुकी हूँ, किचन देख के आओ भाभी। अच्छा, मुझे तो पता ही नहीं था। हाँ, आजकल आप किचन में जा कहाँ रहे हो, मैं ही सारे काम कर देती हूँ। अरे बस, इतना सा काम करके घमंड मत करो, ससुराल में इसका डबल काम करना पड़ेगा।
हाँ रेणु, बहू का तो धर्म ही होता है ससुराल वालों की सेवा करना।
अरे ये तो मायका है ना मेरा, वहां कर लिया करूंगी काम।
ठीक है ठीक है, जा, माथा ही खराब कर दिया।
देख लो सासू माँ, माथा तो आपका खराब होगा जब इसके ससुराल वाले आपको फोन करके बताएंगे कि आपकी बेटी को कुछ करना ही नहीं आता।
बात तो ठीक है तेरी।
तो रेणु, बर्थडे से याद आया, आज तुम केक बनाना सीख लो। ससुराल में केक बनाओगी तो सास ससुर पे बहुत अच्छा इंप्रेशन जाएगा।
हाँ, लेकिन तूने तो कभी हमें केक बना के नहीं खिलाया। हम पर भी तो थोड़ा अच्छा इम्प्रेशन बना दे बहू।
अरे लेकिन अभी तो रेणु की क्लास चल रही है ना? हाँ भी ना सासू माँ। चल रेणु, केक बनाते हैं। रेणु उदास हो जाती है और किचन में जाके यूट्यूब से देखकर केक बनाती है। अब रोज ही कोई ऐसा काम निकाल दिया जाता जिसकी वजह से रेणु दिन भर बिज़ी रहती, ना दोस्तों के लिए कोई वक्त निकाल पाती और ना खुद के लिए, और ना ही अपनी इंग्लिश क्लास जारी रख पाती। वो दिन भी आ गया जब रेणु को देखने लड़के वाले आए।
अरे वाह, पोहे तो बहुत अच्छे बने हैं, कहाँ से मंगवाए?
रेणु ने ही बनाए हैं।
हाँ, पर सिखाए तो मैंने है ना सासू माँ।
वाह वाह, लड़का हमारा अमेरिका में नौकरी करता है, लड़की वहाँ की आदत तो पकड़ लेगी ना।
हाँ हाँ, सब कर लेगी रेणु।
हाँ, और लड़की को अच्छा अच्छा खाना बना के भी खिलाएगी।
लेकिन आ, मैंने तो मेड लगा रखी है वहाँ पर।
अरे रेणु रहेगी तो मेड की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, सब कर देगी।
अब मेरा मतलब सिर्फ़ खाना बनाने से क्या होगा? मेरे काम में हाथ बंटवा ले, मेरी तो यही प्रायोरिटी है।
घर का काम भी तो ज़रूरी होता है।
घर का काम भी ज़रूरी होता है, पर सिर्फ़ घर का काम ज़रूरी नहीं होता।
हाँ हाँ, सब कर लेती है रेणु। ऑनलाइन बिल भर देती है, बाजार से सामान ले आती है, अभी तो स्कूटी भी चलाने लगी है।
और हमने उसको केक बनाना भी सिखाया है। पास्ता भी बना लेती है, पिज्जा भी बनाना सिखा दूँगी। और बर्तन तो ऐसे मांजती है कि आप चेहरा देख लो उसमें। <laughs> और ये सब मैंने ही तो सिखाया है उसे।
अरे ये सारे काम तो मैं भी कर लेता हूँ।
लड़का होकर ये सब काम कर लेते हो?
जी, काम करने में क्या लड़का और क्या लड़की।
अरे लेकिन आप डोसा और जलेबी थोड़ी ना बना पाते होगे, ये तो मैंने सिखा दिया है इसे।
आपकी हर बात घूम फिर के खाने पे ही क्यों आ जाती है?
अरे अरे देखो ये ना वहाँ जाके अमेरिका में एक ढाबा भी तो खोल सकती है।
लेकिन उसके लिए कम से कम इंग्लिश तो आनी चाहिए ना, कम्युनिकेशन भी ज़रूरी है। आपने ये सब क्यों नहीं सिखाया उसे?
I can communicate in English, there is no issue. I can also help you in your business if you teach me the basics.
अंग्रेज़ी तो आती है।
सॉरी, मुझे लगा था आप सिर्फ खाना बनाना ही जानती हैं और बोल नहीं रही थी तो।
इस घर में मुझे पिछले एक साल में किचन के काम ही सिखाए गए, पर मैं सब सीखती रही। फ्रेंच भी आती है मुझे और थोड़ी बहुत स्पेनिश भाषा भी। इंग्लिश फिल्म्स भी देखती हूँ और गाने भी सुनती हूँ। बट I don't think ये सब किसी पार्टनर को चूज़ करने के पैरामीटर्स होने चाहिए।
अब ये मैंने नहीं सिखाया है। मुझे रेणु पसंद है। इतना बेबाक, ईमानदार और साफ़। रेणु, क्या मैं तुमको पसंद हूँ?
हाँ अच्छा लगा कि तुम मुझे सिर्फ़ किचन में नहीं रखोगे। मैं चाय बनाकर लाती हूँ।
अब मैं भी बना सकता हूँ। साथ में बनाते हैं। बात भी हो जाएगी।
रेणु और उसको देखने आए लड़के अशोक ने साथ में चाय बनाई। भाभी को बहुत शर्मिंदगी हुई और बाकी सारे लोगों को रेणु और अशोक पर बहुत नाज हुआ।